Hello student, आज हम लोग क्लास 10 का chapter pair of linear equation into variable exercise 3.5 question number आज हम लोग 2 देखेंगे 2 का 1 तो question number 2 का 1 के करें चलिए देखते हैं For which value of a and b does the following pair of linear equations have an infinite number of solution 2x plus 3y equal to 7 a minus b bracket में है x plus a plus b y equal to 3a plus b minus 2 यह हम लोग कहा है, x है, ठीक है देखें हम लोग क्या करना है, हम लोग को a and b का value find करना है ठीक है, a and b का value find करना है जो हम लोग को linear pair of linear equation days का हम लोग को a and b का value find करना है कि जो a and b का value find करेंगे, तो हम लोग को क्या हो, क्या मिले infinite number of solution मिले, ठीक है जहां हम लोग ए और बी का वैल्य को क्या करेंगे पूट करेंगे तो हम लोगो क्या मिलना चाहिए infinite number of solution मिलना चाहिए infinite solution मिलना चाहिए तो infinite solution कब होता है किस condition में जह हम लोग का a1 by a2 equal to b1 by b2 equal to c1 by c2 तीनों क्या हो equal हो ठीक है तीनों का रिश्यू क्या condition क्या होगा a1 by a2 equal होगना चाहिए b1 by b2 for to c1 by c2 यह हम लोग condition है ठीक है आप चलिए a1 कितना होगा first equation का इसको चलिए equation 1 मान ले इसको equation नहीं देते चलिए इसको a दे देते और इसको नाम दे देते b चलिए a और b नाम दे जी a1 क्या होज़ेगा a equation का x का variable क्या हम लोग का 2 और a2 क्या होज़ेगा b equation का x का coefficient कितना होज़ेगा a minus b इसे पर equal to b1 क्या होज़ेगा equation a का y का coefficient 3 b2 क्या होज़ेगा equation b का y का coefficient अब फिर क्या होज़ेगा है आप दे c1 क्या होज़ेगा 7 और स्टीडू क्या हो जाएगा है आपके constant टर्म क्या है 3A plus B minus 2 ठीक है अब हम लोग इसको क्या करेंगे चेली देखें अब लोग इसको क्या करेंगे एक equation दो equation बनाएंगे ठीक है क्या करेंगे cross multiply कर देते हैं ठीक है ए माइनस B को 3 से कर देते और A plus B को 2 से multiply कर देते हैं cross multiply ठीक है तो क्या हो जाएगा 2AB 3A minus B चली इसको solve करते है 2A plus 2B multiply कर दी है 3 को A से करेंगे multiply तो 3A प्लस माइनस माइनस 3 को B से करेंगे तो 3B इन दोनों को उठा के यहाँ लेकिया जाते क्या हो जाएगा 2A माइनस एक काम करते हैं चलिए B को इधर लेके B को इधर लेके जाते और A को इधर लेके चलिए जाते इसमें असानी होगा अब यहाँ पर कर लेते हैं लोग 2B है अब यह क्या माइनस 3B equal to कदर आएगा तो plus 3B equal to कदर क्या बचाए 3A, 2A को equal to कदर लेके जाएगा तो minus क्या हो जाएगा minus 2A, यहाँ कितना हो जाएगा 2B plus 3B, 5B equal to दर क्या बचाएगा 3A में से minus कर देंगा 2A तो A बचेगा चलिए इन दोनों को compare करते हैं, क्या हम लोग का 3A plus B equal to 7, 3A plus B minus 2 चलिए Cross Multiply कर देंगे इसको भी क्या करेंगे Cross Multiply कर देते, अब जानते Cross Multiply करते, देखे इस 3 से multiply कर देंगे इसको 3A plus B minus 2 equal to क्या हो जाएगा, 7A plus B आप चली क्या करेंगे, multiply करतें थें, कितना हो जीएगर 9A, plus plus plus, 3 को B से multiply करेंगे, तो 3B, plus minus minus, 3 को 2 से multiply करेंगे, तो 6 equal to कधर दो क्या होगा, 7 को इसे करेंगे 7A, plus 7 को B से multiply करेंगे, तो 7B, आप क्या करेंगे चलिए देखते हैं 7a और 7b को equal to को धर ले क्या आजा तो 6 को धर भेज देते हैं तो क्या हो जाएगा 9a plus 7 धर आजा तो minus 7a हो जाएगा plus 3b है धर के equal to कदर 7b plus में equal to कदर आजाएगा तो minus 7b ठीक है अब इसको equal to कदर भेज देंगे तो क्या हो जाएगा ये minus 6 equal to कदर आजाएगा तो plus 6 हो जाएगा चलिए solve कर देदा है कितना बजेगा 9a मेंसे 7a माइनस कर दिएगगा 2a फिर क्या होगा देखिये plus minus 7b मेंसे 3b माइनस कितना हैगा 4b ठीक है 4B आएगा अब यहाँ पर क्या होगा 7 बड़ा है 7 के पहले क्या है इक्वल टू 6 है अब देखिए इन दोनों में क्या common है इन दोनों में 2 common है 2 common निकाल लेते A-2B इक्वल टू क्या बचेगा 6 अब इसको चलिए मैं next page में लिख देता हूँ अब यहाँ पर माइनस 2B cancel हो जगा 2 आज़ा 2 236 236 कितना आया 3 हम लोग equation number 2 आप चलिए क्या करेंगे हम लोग A का value को put कर देंगे equation number 2 में इस A का value को put कर देंगे equation number 2 में यहाँ पर लिख जाते हैं putting the value of A in equation second क्या हम लोग का equation second A minus 2B equal to 3 हम लोग का equation 2 यही है लिख दिया अब देखे हम लोग का A का value कितना था A का value है था हम लोग का 5B A का value कितना था 5B put कर देंगे minus 2B equal to 3 चलिए हाँ से 5B A minus 2B कितना बचेगा 3B equal to 3 B का value कितना आजएगा 3 upon 3 3 multiply में था equal to उज़र गया तो cancel हो जागा 3 1 जा 3 3 1 जा 3 B का value कितना आए 1 B का value 1 आए तो put कर देंगे किसमें equation अब equation number 1 में B का value put कर देंगे तो लिख देंगे putting the value of B in equation first में equation first हम लोग को क्या था A बराबर 5B ठीक है A बराबर 5B था तो A equal to 5 into B का place में कितना कर देंगे 1 ठीक है तो A का value कितना आजएगा 5 1 जा 5 हम लोग का A का value कितना आगिया 5 और B का value कितना आगिया B का value आगिया 1 तो हम लोग यहाँ पर क्या लिख देंगे A बराबर कितना आया 5 और B बराबर कितना आया 1 आया ठीक है तो हम लोग यहाँ पर लिख देंगे the given equation will have इन फाइनल सॉल्यूशन और यही हम लोगों क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा सो स्टुडेंट वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए सेर कीजिए कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू